कट ऑफ को सही ठहरा दिया है। राज्य सरकार की मौजूदा कट ऑफ को सही ठहराया गया है सुप्रीम कोर्ट में। शिक्षा मित्रों को अगली भर्ती में मौका दिया जाए, ये कहना है सुप्रीम कोर्ट का। और हमारे साथ देखिए सतीश द्विवेदी जी जुड़ चुके हैं, जो कि शिक्षा मंत्री हैं UTTAR PRADESH सरकार में, सीधे उन्हीं का रुख कर लेते हैं। अब सतीश जी, बहुत बहुत स्वागत है आपका BHARAT SAMACHAR में।
जी,
और देखिए आज सरकार ने जो बात कही थी कट ऑफ की को लेकर, आज वो सच साबित होती दिख रही है।
बहुत धन्यवाद।
सुप्रीम कोर्ट ने इस मोहर लगा दी है।
जी, UTTAR PRADESH सरकार और मैं सर्वोच्च न्यायालय के इस फैसले का स्वागत करते हैं।
जी
हम पहले दिन से ही कह रहे थे कि हम UTTAR PRADESH के नौजवानों को रोजगार भी देना चाहते हैं, लेकिन UTTAR PRADESH के परिषदीय विद्यालयों में जहां हमारे गांव, गरीब, मजदूर, किसान के बच्चे पढ़ते हैं, उनको गुणवत्तापूर्ण शिक्षा सुनिश्चित कराना चाहते हैं।
जी। हम्म हम्म
हम जब से UTTAR PRADESH में भारतीय जनता पार्टी की योगी सरकार आई है, लगातार स्कूलों की अवस्थापना सुविधाओं को ठीक कर रहे हैं।
हम्म जी
ऑपरेशन कायाकल्प के अंतर्गत बच्चों को बेहतर सुविधाएं दे रहे हैं, अच्छे यूनिफॉर्म, स्वेटर, किताबें, जूता, मोजा, बैग, इन सब चीजों के साथ शिक्षकों की ट्रेनिंग शुरू की है, तमाम सारे प्रयास किए हैं और उसी दिशा में योग्य शिक्षक भी हर स्कूल को देना चाह रहे थे।
जी।
इसलिए हमने कट ऑफ बढ़ाया था, क्योंकि हमारे पास अभ्यर्थी ज्यादा थे।
हाँ।
69,000 पदों के सापेक्ष 4,30,000 लोगों ने आवेदन किया था, 4,09,000 लोगों ने परीक्षा दी थी।
जी।
इसलिए हमारी व्यवस्था थी कि हमको उच्च कट ऑफ ही रखना था स्क्रीनिंग के लिए, और ये बातें बार बार UTTAR PRADESH सरकार कह रही थी, लेकिन आज माननीय सर्वोच्च न्यायालय ने हमारे उस निर्णय पर मोहर लगाई है।
हम्म जी। जी।
इस फैसले का दूरगामी संदेश होगा, गुणवत्तापूर्ण शिक्षा का जो संकल्प और जो क्राइटेरिया UTTAR PRADESH की योगी सरकार आज मोहर लगी है।
जी। जी।
मैं इस फैसले का स्वागत करता हूं और उन अभ्यर्थियों को बधाई देता हूं जो जिनकी नियुक्ति प्रक्रिया अभी रुकी हुई थी, वो भी हम शीघ्र पूरी करेंगे, वो भी बेसिक शिक्षा विभाग का हिस्सा बनेंगे।
जी। हम्म हम्म जी बिल्कुल सतीश जी। और देखिए आगे प्रक्रिया पूरी हो जल्द से जल्द, ये वो अभ्यर्थी भी चाहते हैं, लेकिन जो लोग बच जाएंगे उनको आज सुप्रीम कोर्ट ने कहा है कि अगले साल आप मौका दे, तो उसके लिए भी एक रूपरेखा आप अभी से तैयार करनी शुरू कर देंगे।
जी अब बिल्कुल बिल्कुल मौका देने में हमको कोई आपत्ति नहीं है। हमने पिछली दो भर्तियों में उनको मौका दिया है, अगली भर्ती में भी उनको मौका देंगे।
अभी फिलहाल ये जो भर्ती प्रक्रिया रुकी थी सतीश जी, अब ये शुरू हो सकती है, तो कब तक हम ये समझे कि ये जो अभ्यर्थी अभी तक परेशान थे उनको जल्द उनके लिए जो रास्ता है उनके पद का वो साफ हो जाएगा, कब तक वो इस नौकरी को पा सकेंगे?
बिल्कुल उन अभ्यर्थियों को बिल्कुल परेशान होने की आवश्यकता नहीं। जैसे ही कोर्ट का आर्डर हमको प्राप्त होगा, वैसे ही हम इस दिशा में कार्रवाई शुरू कर देंगे।
जी चलिए, बहुत बहुत शुक्रिया सतीश द्विवेदी जी आपका हमारे साथ जुड़ने के लिए। और देखिए बेसिक शिक्षा मंत्री थे UTTAR PRADESH सरकार में, जो बता रहे थे किस तरीके से जो सरकार है वो इस पर काम कर रही है और अभ्यर्थियों को लेकर जो अभी तक रोक लगी थी वो भी आज सुप्रीम कोर्ट की तरफ से क्लियर हो चुकी है। सुप्रीम कोर्ट ने भी यूपी सरकार की कट ऑफ पर मुहर लगा दी है, यानी कि 60 से 65% की जो कट ऑफ यूपी सरकार ने दी थी उसको लेकर अब सुप्रीम कोर्ट भी राजी दिखा है। दिल्ली से बड़ी खबर, जहां पर दिल्ली नोएडा बॉर्डर पर।